तो दोस्तों आरटी एडमिशन 2023-24 की प्रथम किस्त का दावा प्रपत्र यानी क्लेम बिल बनने शुरू हो चुके हैं। अब जैसे ही हमारे स्कूल साथी ये क्लेम बिल बनाने की प्रोसेस करते हैं तो उनके सामने एक बहुत बड़ी समस्या आ गई और समस्या है दोहरे नामांकन की। तो ये समस्या क्यों आ रही है और इसका क्या समाधान है वो इस वीडियो में आपको बताऊंगा। नमस्कार साथियों, मैं हूं आपका अपना साथी RAJ GURU JI. तो साथियों, जैसा कि आप सभी को पता है, आरटी वाले स्टूडेंट का सेशन 2023-24 की प्रथम किस्त का क्लेम बिल बनना शुरू हो चुका है और इसके साथ साथ अंतिम दो वर्षों के या दो सत्र के सेशन 2021-22 और 22-23 का पुनर्भरण करने के लिए शिक्षा विभाग के द्वारा भी आदेश जारी कर दिए, यानी अलग-अलग डिस्ट्रिक्ट वाइज आरटी का बजट है वो भी अलॉट कर दिया। अब जैसे ही हमारे स्कूल साथी सेशन 2023-24 की प्रथम किस्त के लिए दावा प्रपत्र भरने की कोशिश करते हैं तो उनके सामने दोहरे नामांकन की समस्या आ रही है और पोर्टल पे लिखा आ रखा है कि ये जो विद्यार्थी है किसी सरकारी विद्यालय में अध्ययनरत है। तो सबसे पहले तो ये दोहरे नामांकन का क्या कारण है वो जानेंगे, उसके बाद इसका समाधान आपको बताऊंगा। तो दोस्तों यहां पे देखिए, दोहरे नामांकन का मतलब ये है कि एक ही जो स्टूडेंट है वो आपके स्कूल में भी पढ़ रहा है और किसी दूसरी सरकारी स्कूल में भी पढ़ रहा है। अब यहां पे कई स्कूल साथी ये कह सकते हैं, RAJ GURU JI क्या बात कर रहे हो कि बच्चा तो हमारे स्कूल में पढ़ रहा है, वो दूसरी स्कूल में कैसे पढ़ सकता है, कैसे पढ़ाई कर सकता है? अरे भैया कर सकता है, आप वाले दिमाग से नहीं कर सकता, मेरे वाले दिमाग से वो दूसरी स्कूल में पढ़ाई कर सकता है। कैसे, इसे समझिएगा। और इसका कोई एक कारण नहीं है, इसके कई कारण हैं, सभी बताने की कोशिश करूंगा। देखिए, इसमें सबसे पहला कारण तो यह है कि यहां पे मान लेते हैं कि जो स्टूडेंट आपके स्कूल में आरटी के तहत फिलहाल पढ़ाई कर रहा है वो किसी न किसी समय, हो सकता है वो लास्ट सेशन का हो या फिर उससे लास्ट सेशन का हो, सरकारी स्कूल में वो प्रवेश ले लिया और सरकारी स्कूल में प्रवेश लेने के बाद आरटी में आपके स्कूल में है, उसने प्रवेश ले लिया। अब यहाँ पे नियम तो ये बोलता है जब एक स्टूडेंट किसी स्कूल को छोड़कर जाता है तो उस स्कूल से उसे टीसी कटवानी चाहिए, लेकिन ना तो अभिभावक ने ये टीसी कटवाई और ना ही बालक बालिका ने कटाई। हालांकि बालक बालिका को तो इतना दिमाग नहीं होता, लेकिन वहां से टीसी जारी नहीं करवाई। इसलिए यहाँ पे एक स्टूडेंट का जो रिकॉर्ड है वो दो जगह चढ़ गया। सरकारी स्कूल का जो शाला दर्पण पोर्टल है वहां पे भी ये चढ़ गया है और अपनी प्राइवेट स्कूल का जो psp portal है वहां पर ये चढ़ गया। इसलिए यहाँ पे दोहरे नामांकन की स्थिति यहाँ पे पैदा हुई है। इसके अलावा यहाँ पे दूसरा कारण देखिए दोस्तों, जब यहाँ पे कोरोना काल था तो कोरोना काल के समय कुछ ऐसे स्टूडेंट थे जो आरटी के तहत हमारे स्कूल में पढ़ रहे थे, लेकिन उस समय स्कूलें बंद हो गई तो यहाँ पे संबंधित सरकारी जो भी कर्मचारी थे या सरकारी टीचर थे उन्होंने अभिभावकों को प्रेरित किया कि भैया देखिए यहाँ पे स्कूलें तो बंद हैं, प्राइवेट स्कूल वाले हैं, अब आपकी पढ़ाई नहीं करेंगे, सरकार के द्वारा सरकारी स्कूल में अच्छी सर्विस है वो शुरू की गई है, आपके बच्चों की पढ़ाई है वो बाधित नहीं होगी। तो ऐसे में यहाँ पे संबंधित अभिभावक के द्वारा अपने बालक बालिका का एडमिशन है कोरोना काल में सरकारी स्कूल में करवा दिया, ठीक है, तो ऐसी स्थिति में यहाँ पे दोहरे नामांकन की स्थिति है वो पैदा हो गई। इसके अलावा यहाँ पे तीसरा कारण ये है, देखिए यहाँ पे कुछ सरकारी जो टीचर हैं अपनी नौकरी बचाने के उद्देश्य से और अपनी सरकारी स्कूल में नामांकन बढ़ाने की वजह से, क्योंकि आप सबको पता है कोरोना काल से पहले और कोरोना काल के बाद है सरकारी स्कूल में इतना नामांकन नहीं होता है, तो हर कोई सरकारी टीचर है अपना नामांकन बढ़ाने की कोशिश करता है और करनी भी चाहिए, कोई गलत बात नहीं है। अब जो भी सरकारी अध्यापक है, जिसके भी जो अभिभावक है उसके साथ जो भी व्यक्तिगत संपर्क था, उस संपर्क के आधार पर उसने यह कहा भैया ठीक है आप अपने बच्चे को जो प्राइवेट स्कूल है उसमें पढ़ा लो, हमें कोई दिक्कत नहीं, बस आप तो अपने बच्चे का आधार कार्ड और जन आधार कार्ड हमें दे दीजिएगा, एक बार अब बस हम अस्थायी प्रवेश करेंगे और उसके बाद है हमें इससे कोई लेना देना नहीं है। तो भैया अपने पर्सनल सहानुभूति के कारण है अभिभावक ने है वो दस्तावेज बालक के दे दिए, उन्होंने शाला दर्पण पोर्टल पे चढ़ा दिया और ऐसे में यहाँ पे डुप्लीकेसी की ये स्थिति वो पैदा हो गई। आशा रखता हूं ये तीन बात आप जरूर समझ गए। अब दोस्तों जैसे ये दोहरे नामांकन की स्थिति की ये समस्या आई तो मेरे देखने में ऐसा आ रहा है कि बहुत सारे हमारे जो स्कूल साथी हैं जो सोशल मीडिया पे लगातार एक दूसरे की बातें वो शेयर कर रहे हैं या अपनी जो भी राय है सलाह मशवरा है एक दूसरे को यहाँ पे दे रहे हैं। लेकिन मेरे देखने में यह है कुछ स्कूल साथियों को यह कहना कि ठीक है वो सरकारी स्कूल में है, वहां से हमने टीसी तो जारी करवा ली, लेकिन आपने भैया अपना जो यूडाइस है ना उस पर उसका नाम नहीं पृथक करवाया, इस वजह से आपका ये डुप्लीकेट है, ये समस्या है, इसका समाधान नहीं हुआ। पहले वो ये कहते हैं लेकिन बाद में जैसे ही वो प्रोसेस करते हैं भैया हमारी भी ये समस्या थी, हमने यूडाइस से सरकारी स्कूल से है उसका नाम हटवा दिया और उसके बाद हमने प्रोसेस कर दी, नाम आ गया। फिर अगले आधा घंटे बाद में ये कहते हैं या अगले दिन ये कहते हैं अरे यार यूडाइस पे नाम हटाने के बावजूद भी हमारे यहाँ स्कूल में दोहरे नामांकन की स्थिति पैदा नहीं। तो ऐसे में भैया ऐसा कुछ नहीं है, अपने आरटी वाले बच्चे और डाइस का जो पोर्टल है इसका कोई लेना देना नहीं। हालांकि हाँ इतना जरूर है यहाँ पे स्टूडेंट का डेटा वो सिंक है वो जरूर रहता है, लेकिन इसके लेन देन और भुगतान से कोई मतलब नहीं है, क्योंकि डाइस का जो पोर्टल है वो नेशनल लेवल का है और अपना जो आरटी का पोर्टल है वो स्टेट लेवल का है। तो ऐसे में कोई आपको ये सलाह दे रहा है कि भाई डाइस पे नाम हटाने से है ये समस्या का समाधान हो जाएगा, तो ये गलत सलाह है। लेकिन मैं आपको जरूर कहना चाहूंगा, यदि बच्चा आपकी स्कूल में पढ़ रहा है और पहले किसी दूसरी स्कूल में पढ़ रहा है, चाहे वो गवर्नमेंट हो या प्राइवेट हो, डाइस से उसका नाम आपको अवश्य पृथक करवाना चाहिए। उसके बाद यहां पे है आपके स्कूल में है उसको इंपोर्ट करना चाहिए। अगर आप डाइस में भी देखोगे ना तो यहां पर भी आपको डुप्लीकेट स्टूडेंट की संख्या दिखाई देगी। अगर डुप्लीकेट की समस्या है तो भैया समय रहते उस समस्या का समाधान कर लीजिएगा, संबंधित स्कूल से है उसे हटवा लीजिएगा, लेकिन बाद में भविष्य में यूडाइस को लेकर भी आपके सामने बड़ी समस्या आने वाली। ठीक है, चलिए इसके बाद यहाँ पे कुछ स्कूल साथी ये कह सकते हैं, यहाँ पे मैं चौथा कारण आपको बता रहा हूं कि RAJ GURU JI हमने यहाँ पे देखिए हमें जब से पता चला, क्योंकि आपको पता है psp पोर्टल पे पिछले दो साल से ये जो डुप्लीकेट की जो लिस्ट है वो यहाँ पे वो जारी कर रहा है, आपको पोर्टल से पता लग जाता है कि ये स्टूडेंट है यहाँ पे डुप्लीकेट। जब से हमें पता चला तो संबंधित अभिभावक या सरकारी विद्यालय के द्वारा उस बालक बालिका की टीसी है वो हमारे द्वारा जारी करवा ली गई थी, लेकिन उसके बावजूद भी इस समस्या का आज तक समाधान नहीं हुआ। तो दोस्तों आपको मैं यहाँ पे बताना चाहूंगा, देखिए यहाँ पे दो तरह के फॉल्ट हो सकते हैं। कौन कौन सा फॉल्ट? एक तो संबंधित शिक्षा विभाग का फॉल्ट हो सकता है और एक संबंधित अपना जो शाला दर्पण का पोर्टल है इसका यहाँ पे फॉल्ट हो सकता है। आपके जानकारी के लिए बताना चाहूंगा, यहाँ पे तकरीबन जहां तक मुझे याद है जुलाई 2023 की बात है, संबंधित जो आदेश है आपको स्क्रीन पर दिखाने की कोशिश करूंगा। उस समय संबंधित निदेशालय के द्वारा जो भी जिला शिक्षा अधिकारी उनको ये निर्देशित किया गया था कि जहां जहां आपके एरिया के अंदर शाला दर्पण पोर्टल पर जो स्टूडेंट है डुप्लीकेट आ रहे हैं, जिनका दोहरा नामांकन है, उनकी जांच की जाए और संबंधित जानकारी सूचना हम तक जल्दी से जल्दी वो पहुंचाई जाए। आखिरकार इसका कारण क्या है कि एक ही बच्चा है वो दो स्कूलों में कैसे पढ़ाई कर रहा है, वो प्राइवेट स्कूल में आरटी के तहत भी पढ़ाई कर रहा है और सरकारी स्कूल में है वो पढ़ाई कर रहा है। अगर बच्चा सरकारी स्कूल में है तो वाकई में जो आरटी का पेमेंट दिया जाता है वो नहीं दिया जाएगा, तो इसको लेके वो जांच करवाएगी। अब ये जांच कहां तक कंप्लीट हुई इसकी आगे की मुझे भी जानकारी नहीं है, क्योंकि यहां पे संबंधित विभाग के द्वारा इसको लेके आगे कोई भी पब्लिकली सूचना वो जारी नहीं की है, और जब पब्लिकली सूचना नहीं आई है तो यार मुझे कैसे पता लग सकता है, इस बात को आप आसानी से वो समझ सकते हैं। खैर ये कोई अलग बात है, ये मैटर अलग है, अपन बात करते हैं फॉल्ट की। तो यहां पे डिपार्टमेंट का फॉल्ट कैसे हो सकता है? देखिए अगर यहां पे जो दोहरे नामांकन का आदेश जारी किया, अगर आदेश जारी करने के मात्र से काम बन जाता है तो ये डिपार्टमेंट का फॉल्ट है, क्योंकि आदेश जारी करने के बाद उसकी पालना होनी भी जरूरी है, क्या कमियां आ रही हैं, क्या समस्याएं आ रही हैं, उनका समाधान भी होना जरूरी है, जो कि अब तक है किसी भी समस्या का समाधान नहीं किया। अगर यहां पे शिक्षा विभाग अपने आप में सही है तो फिर यहां पे शाला दर्पण पोर्टल है उसकी टेक्निकल समस्या है, उसका ये फॉल्ट है। क्यों? अगर हमने किसी सरकारी स्कूल से है बच्चे की टीसी जारी करवा ली तो यहां पे नियम तो ये बोलता है टीसी जारी होते ही उस पोर्टल से है उस स्टूडेंट का नामांकन है या उसका नाम है वो हट जाना चाहिए, लेकिन वो नहीं हट रहा है। आज भी हमारे पोर्टल के ऊपर है ये डुप्लीकेसी की समस्या है वो बनी हुई है। अब दोस्तों कहीं ना कहीं यहाँ पे है मुझे ऐसा लग रहा है कि डिपार्टमेंट है इन जो निजी विद्यालय साथी उनके साथ चार सौ बीस कर रहा है। खैर ये भी एक अलग मैटर है। तो फिर इस समस्या का समाधान क्या है वो मैं आपको बताता हूं। देखिए दोस्तों अगर देखा जाए तो इस समस्या का समाधान तो अपने हाथ में नहीं है, है तो संबंधित विभाग के हाथ में। अब संबंधित जो विभाग है वो समस्या का समाधान कर सकता है, लेकिन समस्या का समाधान तभी होगा जब ज्यादा से ज्यादा उनके सामने ये समस्या जाएंगी। अब समस्या का मतलब है यहाँ पे जो डुप्लीकेसी की आपके सामने समस्या आ रही है, इस समस्या को ज्यादा से ज्यादा आपको डिपार्टमेंट तक वो पहुंचानी, कैसे पहुंचानी है इसके बारे में हम आगे बात करेंगे, लेकिन इससे पहले यहां पे आपके पास संबंधित स्टूडेंट के कई प्रूफ होने चाहिए। प्रूफ का मतलब यह है कि यहां पे स्टूडेंट की एनओसी होनी चाहिए। एनओसी मतलब यह है कि जो भी स्टूडेंट आपकी लिस्ट के अंदर डुप्लीकेट यहां पे दिखा रहा है और जिस स्कूल का नाम आपको दिखाई दे रहा है, या तो उस स्कूल से व्यक्तिगत आप संपर्क कीजिएगा या संबंधित जो अभिभावक है उनसे व्यक्तिगत आप संपर्क कीजिएगा और उनसे एक एनओसी ले लीजिएगा कि ये जो स्टूडेंट है वो हमारे इस सरकारी विद्यालय में अध्ययनरत नहीं है, इसकी जो टीसी है फलानी डेट को जारी कर दी गई है। तो अगर वो संबंधित सरकारी स्कूल का प्रिंसिपल है आपको ये लिख के दे देता है, उसके बाद उसी जो आपने एनओसी ली है उसको आपको सीबीओ के द्वारा प्रमाणित करवाना है और उसके बाद संबंधित डीओ के द्वारा आपको प्रमाणित करवाना। तो ऐसे में आपके पास एक मजबूत है वो सर्टिफिकेट हो जाएगा, एक प्रमाण हो जाएगा आपके पास। जब ये प्रमाण आपके पास आ जाए उसके बाद आपके स्कूल का जो लेटर है उस पर आपकी समस्या लिखनी है। जिन जिन स्टूडेंट की दोहरे नामांकन की स्थिति आ रही है उनका पूरी लिस्ट, पूरी जानकारी उसमें लिखनी है और संबंधित जो भी स्टूडेंट से रिलेटेड दस्तावेज है, प्लस यानी आपके स्कूल का लेटर है, एनओसी है और आरटी का एडमिशन है, उसका आधार नंबर है वगैरह वगैरह, वो सारी आपको अटैच करना है। अब अटैच करने के बाद ये समस्या आपको संबंधित शिक्षा विभाग को पहुंचानी है और पहुंचाने के यहाँ पे दो तरीके। पहला तरीका है व्यक्तिगत, और मेरे ख्याल से व्यक्तिगत है बीकानेर निदेशालय कोई नहीं जाएगा क्योंकि अलग अलग डिस्ट्रिक्ट है, काफी दूर है। तो यहाँ पे दूसरा तरीका बचता है ऑनलाइन का। अब यहाँ पे आपको संबंधित विभाग को है ये समस्या का मेल करना है। मेल एक तो आपको psp पोर्टल की जो हेल्प मेल है उस पर करना है, एक अपने जो बीकानेर वाली आरटी की हेल्प मेल है उस पर करना है। इसके साथ साथ संबंधित निदेशक महोदय की जो ऑफिशियल मेल है उस पर भी आपको मेल करना है और संबंधित जो मेल एड्रेस है आपको हमारी स्क्रीन पर है, मैं आपको हाईलाइट करवा रहा हूं, आराम से देख लीजिएगा। काफी देर तक मैं यहाँ पे मेल आईडी वो चलाऊंगा, तो आराम से इसको लिख लीजिएगा और अपनी समस्या उन तक है वो पहुंचा दीजिएगा। अब इसको लेके यहाँ पे देखिए मेरे द्वारा भी है एक लेटर है वो लिखा गया है और संबंधित डिपार्टमेंट को अवगत करवा दिया गया है। अब देखते हैं कि समस्या का समाधान होता है नहीं होता है, क्योंकि हमारा फर्ज है आपकी सेवा करना, आपकी सहायता करना, सो हमने यहाँ पे कर दिया। अब अंतिम निर्णय तो संबंधित डिपार्टमेंट के द्वारा लिया जाएगा, तो इसके लिए हम थोड़ा सा वेट करते हैं। अब कुछ साथी ये कह सकते हैं ठीक है RAJ GURU JI हम आपकी बात से पूरी तरह से सहमत है, ये प्रोसेस भी कर देंगे, लेकिन ये प्रोसेस करेंगे, इस प्रोसेस में हो सकता है महीने, दो महीने, चार महीने का भी समय लग जाए, तब तक तो क्लेम बिल बनाने की डेट है वो जा सकती है। बिल्कुल आप सही कर रहे हो, क्लेम बिल तो आपको ज्यादा से ज्यादा और जल्दी से जल्दी आपको बनाना है, ठीक है ना। यहां पे अगर वो दोहरे नामांकन की स्थिति पैदा हो रखी है तो आप एक बार दो चार दिन का और वेट कर लीजिएगा, ठीक है ना। हो सकता है कि शायद डिपार्टमेंट इसके पक्ष में कोई डिसीजन है वो ले ले। अगर दो चार दिन बाद में समस्या का समाधान नहीं होता तो तुरंत आपको अपना जो क्लेम बिल है वो बना देना चाहिए।
इसमें आपको देरी नहीं करनी, क्योंकि एक निश्चित डेट के बाद है आप अपना क्लेम बिल है वो नहीं बना पाओगे। और देखिए वैसे इसकी लास्ट डेट के लिए कोई आदेश है वो पब्लिकली नहीं करते हैं, वैसे इसके लिए 15 से लेकर 20 दिन का समय आपको यहाँ पे मिलता है, हर साल मिलता है, हर क्लेम बिल के ऊपर आपको मिलता है। तो जल्दी से जल्दी आप बना लीजिएगा 2-4 दिन का वेट करने के बाद। फिर भी अगर यहाँ पे हमने मान लेते हैं कि आपके स्कूल के अंदर 15 बच्चे, उनमें से 5 बच्चे सरकारी स्कूल वाले आ गए, डुप्लीकेट वाले आ गए, तो फिर उनका तो देखिए क्लेम बिल है वो नहीं बनेगा, उसमें आपको समस्या आएगी। लेकिन उसके बाद यहाँ पे आपको एनओसी मिल जाती है संबंधित पीओ के द्वारा, सीबीओ के द्वारा, तो इसको लेके है आप एक परिवाद है संबंधित निदेशालय को है करवा सकते हो, यानी उसकी याचिका आप लगा सकते हो, तो शायद कहीं ना कहीं भविष्य में इस समस्या का आपका समाधान हो सकता है। तो फिलहाल की स्थिति के अंदर तो देखिए ये समस्या सभी स्कूल साथियों को मैं कहना चाहूंगा कि ज्यादा से ज्यादा आपको संबंधित जो शिक्षा विभाग है उन तक है आपको सूचना पहुंचानी चाहिए, ताकि मामला अवगत में आ जाए और जल्दी से इस समस्या का समाधान हो जाए। आशा रखता हूं कि ये बात आप जरूर समझ गए होंगे। अब देखिए मेरा काम तो आप तक है वो सूचना पहुंचाना है, बाकी देखिए मेरे हाथ में तो वैसा कुछ भी नहीं है। संबंधित जो भी कर्मचारी उनसे हम बातचीत है वो करते रहते हैं, कुछ इंटरनल बातें हैं जो मैं आपके साथ वो शेयर नहीं कर सकता। फिर भी देखिए मैंने पूरी प्रोसेस आपको बता दी है, उस हिसाब से आपको यहाँ पे काम करना है। अगर वीडियो जानकारी आपको अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कीजिएगा और अपने दोस्तों के साथ वो जरूर शेयर कीजिएगा। मिलते हैं फ्रेंड्स अगली एक नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।